Hello friends and dear students, आज का हमारा टॉपिक है Medicinal Chemistry थर्ड के अंतर्गत aminoglycoside antibiotics. और इस video में हम लोग aminoglycoside antibiotics का एक जनरल introduction, उनका classification, structure, mechanism of action और यूजेज इत्यादि को आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla. चलिए शुरू करते हैं। Aminoglycosides जो एंटीबायोटिक्स हैं, इन्हें हम लोग प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर्स के रूप में भी जानते हैं, जो कि बैक्टीरियल प्रोटीन सिंथेसिस का इनहिबिशन करती हैं। और ये aminoglycosides जो इनका नाम है वो इसलिए आता है क्योंकि यहाँ पर ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड्स के द्वारा दो या दो से ज़्यादा, कई बार एक अमीनो शुगर्स जो होती हैं वो एक ग्लाइकोप्लांट, एक ग्लाइको, एक ग्लाइकॉन पार्ट यानी कि जो नॉन शुगर पार्ट है that is diamino cyclohexane central ring जो है इससे जुड़ा होता है। यानी एक ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बनेगा किसके बीच में, एक di amino cyclohexane central ring और हमारे अमीनो शुगर्स के बीच में, जिसकी वजह से इसका नाम जो है वो aminoglycosides के रूप में हमें देखने को मिलता है। अभी हम इसका Structure देखेंगे तो ये बात और क्लियर हो जाएगी। नाम की बात करें इसके तो इसमें जो वेरिएशंस हैं वो अमीनो शुगर्स डिफरेंट डिफरेंट हमको देखने को मिलती हैं। एक ग्लाइकोन पार्ट जो है वो देखने को मिलते हैं, अलग अलग पार्ट तीन तरीके के होंगे जो कि भी हम आगे देखेंगे। और इस वजह से जो है यहाँ पर हमें डिफरेंट डिफरेंट जो है साइड चेन जो है लगी हुई मिलती हैं aminoglycosides में, और उनकी वजह से इनके नाम जो है वो चेंज होते जाते हैं। लेकिन अगर हम बेसिकली इनके नाम में एक खास बात देखें तो ये हमें दो जगह से मिलती हैं aminoglycosides, दो मैक्रोबियल फ्लोरा से हमें ये प्राप्त होती हैं, जीनस से प्राप्त होती हैं। एक है हमारा स्ट्रेप्टोमाइटिस जीनस, अगर वहाँ से कोई हमें aminoglycosides मिल रही हैं तो उनके नाम में सफिक्स जो है वो माइसिन हमें देखने को मिलता है। और माइक, माइक्रो मोनोस्पोरा से अगर वो आ, क्या नाम है एंटीबायोटिक्स प्राप्त हो रही हैं तो उसका जो सफिक्स लगा रहेगा उसके नाम में वो माइसिन देखने को मिलता है। एक दो अपवाद भी हैं, वो आगे भी हम लोग देखेंगे। अब बात करते हैं इसके Structure की, जो सबसे खास बात है। देखिए इसके Structure में यानी aminoglycosides के Structure में हमको तीन बेसिक चीज़ें देखनी पड़ती हैं। पहला तो जो शुगर पार्ट है, वहाँ पे जो शुगर पार्ट है वो शुगर जो है अमीनो हेक्सोज हेक्सोज हो सकता है, यानी छः कार्बन की या छः एटम की रिंग हो सकती है। पेंटोज शुगर हो सकता है, विदाउट अमीनो ग्रुप भी हो सकता है, ठीक है। तो ये एक खास बात है। दूसरा aglycone part, aglycone part जो है वो one three di amino cyclohexane ring होनी चाहिए, या फिर हम कह सकते हैं कि one three di amino inositol जो है वो रिंग देखने को मिलती है। आइनोसिटॉल रिंग कौन सी रिंग होती है? छह कार्बन की हेक्सेन रिंग हो और उसके हर कार्बन के ऊपर OH ग्रुप लगा हो। अब उसमें भी पहले और तीसरे नंबर पे OH ग्रुप को हटा करके अगर हम अमीनो ग्रुप लगा दें यानी NH2 group लगा दें तो हमें क्या मिलेगा, वन थ्री डाई अमीनो आइनोसिटॉल। और इसके डेरिवेटिव जो हैं वो as a aglycone part हमको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तीसरा, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज से ये दोनों चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी होंगी, जो कि शुगर और एग्लाइकॉन पार्ट को यानी कि जोड़ने का काम करेगा या ब्रिज का काम करेगा। वो कौन है हमारा ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। कहने का मतलब अगर हम इन्हें थोड़ा सा फिगरिस्टिक फॉर्म में देखें तो हमने जो बॉक्स बनाया है रेड कलर का, ये शुगर्स हैं, एक ग्लाइकॉन पार्ट जो है वो हमारा ग्रीन कलर का है, और जो हमारी ग्लाइकोसिडिक लिंकेज है वो अगर एक लाइन के रूप में हम देखें ब्लू कलर की तो ये कुछ इस तरीके का Structure देते हैं जहां पर शुगर्स जो हैं वो हमारे एग्लाइकॉन पार्ट से ग्लाइकोसिडिक लिंकेज के द्वारा जुड़ी होती हैं। ये इसका Structure है। अब इसमें जो खास बात है वो है यहाँ पर एक ग्लाइकॉन पार्ट, जिस जो कि हमें अगर हम थोड़ा सा देखें तो केवल तीन तरीके के ही हमें देखने को मिलते हैं। वो वो तीनों के Structure अगर हम समझ लें तो हमें इन ड्रग्स का Structure जो है वो लिखने में आसानी होगी। तो आइए इन तीनों को देख लें पहले कौन कौन से हैं। ये जो है यहाँ पे जो एग्लाइकॉन पार्ट है वो exactly one three di amino inositol का जो है डेरिवेटिव्स हो सकते हैं या ये हो सकते हैं। और ये तीन तरीके के होंगे, कौन कौन से? टू डीऑक्सी स्टेप्टामिन, स्टेप्टिडीन और स्पेक्टेरामाइन। ये तीन तरीके के आपको देखने को मिलते हैं और ये सारे के सारे जो हैं वो स्ट्रेप्टामाइन के क्या हैं, डेरिवेटिव्स हैं। स्ट्रेप्टामिन क्या है? स्ट्रेप्टामिन जो है वो है हमारा वन थ्री डाई अमीनो आइनोसिटॉल, इसी के डेरिवेटिव्स के रूप में हमें सब मिलेगा। ये है हमारा स्ट्रेप्टामिन का Structure. मैंने आपसे कहा कि जब हमारे पास साइक्लो हेक्सेन रिंग है, छः कार्बन की चेन है और हर कार्बन के ऊपर अगर OH ग्रुप लगा है तो उसे हम क्या कहते हैं, आइनोसिटॉल। अब उसमें पहले और तीसरे नंबर, क्योंकि सभी बराबर थे तो इसीलिए वन टू थ्री का आप कहीं से भी शुरू कर, कर सकते थे। पहले और तीसरे नंबर के OH ग्रुप को हटा करके अगर अमीनो ग्रुप लगा दिया जाए, यानी कि एन एच टू लगा दिया जाए, तो इसे ही हम क्या कहेंगे, स्टेप्टामीन या फिर वन थ्री डाई अमीनो आइनोसिटॉल। अब इसके तीन डेरिवेटिव्स हमको मिलेंगे और यही तीन डेरिवेटिव्स हमको aminoglycosides में एज अ ए ग्लाइकॉन पार्ट देखने को मिलते हैं। जो सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है वो हमारा टू डीऑक्सी स्टेप्टामीन। जो ये स्टेप्टामीन था इसके दूसरे नंबर पे जो OH ग्रुप लगा हुआ था इसको अगर हटा दिया जाए, ये ना हो, तो इसी को हम क्या कहेंगे, टू डीऑक्सी स्टेप्टामीन। ठीक है, तो ये स्टेप्टामीन था और इसका जो डेरिवेटिव आया जहां पर दूसरे पोजीशन पे OH ग्रुप नहीं है उसे हम क्या कहेंगे, टू डीऑक्सी स्टेप्टामीन। तीसरा हमारा स्पेक्टिनामाइन। स्पेक्टिनामाइन में क्या हो रहा है कि जो एन एच टू ग्रुप लगे थे, इस एन एच टू ग्रुप में से दोनों एन एच टू ग्रुप यानी कि पहले और तीसरे दोनों पोजीशन पे एक एक H को जो है मिथाइल ग्रुप के साथ रिप्लेस कर दीजिए, यानी कि N H C S three हो जाए दोनों जगह पे, तो उसे ही हम क्या कहेंगे, सेप्टामिन। और हमारा चौथा जो कि हमें इस क्या नाम है streptomycin में देखने को मिलता है, that is streptidine. Streptidine में क्या है कि जो ये एन एच टू ग्रुप लगे हुए थे, अमीनो ग्रुप लगे हुए थे हमारे स्टेप्टामिन में, उस स्टेप्टामिन के एन एच टू ग्रुप को हम लोगों ने रिप्लेस करना है C double bond N H N H two, यानी कि इमिनो मिथाइल ग्रुप के साथ हम दोनों जगह पे क्या करेंगे, रिप्लेस करेंगे। तो H की जगह पे यहाँ पे जो एन एच टू था, एच टू एक है और एक H को C double bond N H N H two यानी कि इमिनो मिथाइल ग्रुप के साथ हमने क्या कर देना है, रिप्लेस कर देना। तो इसका जो नाम बनता है वो आप स्टेप्टिडीन भी बोल सकते हैं इसको, या फिर one N one N three bis amino imino methyl streptamine भी इसको हम कह सकते हैं। तो स्टेप्टा सॉरी स्पेक्टिमाइन जो है वो हमारा स्टेप्टिमीन में से ही आएगा। यहाँ पे हमने इन दोनों एन एच टू को जो है सी एस सी ग्रुप के साथ यहाँ पर एन एच के साथ रिप्लेस किया है और टू डीऑक्सी स्टेप्टामिन में ओ एच ग्रुप दूसरे नंबर पे नहीं रखा। तो ये ये और ये ये तीनों जो है आपको एज अ क्या नाम है ए ग्लाइकॉन पार्ट देखने को मिलेंगे जब भी हम इनका Structure देखेंगे।
वैसे तो जनरल classification aminoglycosides का हमको देखने को नहीं मिलता और आठ प्रकार की aminoglycosides इस समय आपको जनरली ज़्यादा देखने को मिलती हैं, लेकिन अगर जो है इनको हम लोग बांटना चाहेंगे, classification करना ही चाहें तो हम दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो on the basis of source कि ये हमें कहाँ से प्राप्त हो रही हैं, तो स्ट्रेप्टोमाइसिस जीनस से अगर प्राप्त हो रहे हैं तो ये कुछ छः प्रकार की हैं, जैसे कि streptomycin स्ट्रेप्टोमाइसिस गैरिसस से प्राप्त होता है हमें, kanamycin स्ट्रेप्टोमाइटस कैनामाइसेटिकस से प्राप्त होता है, सेप्रोमाइसेटिन जैसे स्ट्रेप्टोमाइटस सॉरी माइसिस कैप्रोलियस से प्राप्त होता है, neomycin स्ट्रेप्टोमाइसिस फ्रेडिरी और ट्रोबामाइसिन एस यानी कि streptomycin एस का मतलब क्या है, स्ट्रेप्टोमाइसिस टेनिब्रेसियस और फेरामाइसिन इज एस डिकैरिस। तो ये इस तरीके से हमें स्ट्रेप्टोमाइसिस जीनस से ये प्राप्त होते हैं, या डिफरेंट डिफरेंट फैम जीनस कौन होगा स्ट्रेप्टोमाइसिस, लेकिन डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म जो है उसके वहाँ से हमें ये आठ प्रकार की एंटीबायोटिक्स प्राप्त, सॉरी छः प्रकार की एंटीबायोटिक्स प्राप्त हो रही हैं। बाकी दूसरा जो है हमारा that is micro monospora species, वहाँ से हमें जेंटामाइसिन और सीसोमाइसिन मिल रहा है। देखिए यही एक क्या नाम है आप कह सकते हैं एक्सेप्शन है। यहाँ पे मैंने कहा था एम आई सी I N होना चाहिए, लेकिन एम वाई सी I N है तो ये एक्सेप्शन में हो गया। माइक्रो मोनोस्पोरा परप्यूरा से मिलती है जेंटामाइसिन और माइक्रो मोनो मोनोस्पोरा आइनोसाइसिस से मिलता है हमें सीसोमाइसिन। ठीक है, तो ये आठ प्रकार की एंटीबायोटिक्स जो हैं अभी मार्केट में हमें देखने को मिलती हैं। इनके कुछ सिंथेटिक डेरिवेटिव्स भी हैं, सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव्स, वो भी देखते हैं, जैसे कि एमिकासिन वगैरह, तो वो हम लोग यहाँ पे नहीं रखे हैं। यहाँ पे हमने सिंपल प्योर जो है हमारे नेचुरल वाली एंटीबायोटिक्स यहाँ पे रखी हैं। दूसरा जो example है classification का वो है on the basis of administration, कि हम किस प्रकार से उसको एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं। एक जो बड़ी प्रॉब्लम है हमारे aminoglycosides के साथ कि हम इन्हें ओरली जो है नहीं प्रोवाइड करा सकते, क्योंकि इनकी ओरल बायोअवेलेबिलिटी बहुत ही कम होती है, एब्जॉर्प्शन बहुत कम होता है, एक परसेंट से भी कम, तो इसलिए जो है हम इन्हें ओरली नहीं देते, हम या तो सिस्टमिक दे सकते हैं, तो इसीलिए हम इसे क्या कहेंगे सिस्टमिक aminoglycosides. example है streptomycin, gentamicin, kanamycin, tobramycin, amikacin जो कि सिंथेटिक डेरिवेटिव है kanamycin का, और सीसोमाइटिस माइसिन ईटीसी, और इसका भी एक, एक दो जो है सिंथेटिक सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव्स आते हैं उनको दिया जा सकता है। दूसरा हमारे टॉपिकल aminoglycosides जिनको हम टॉपिकली यूज़ कर सकते हैं, खास करके neomycin और फेरामाइसिन। इसमें से जेंटीमाइसिन जो है, जेंटामाइसिन जो है इसके कुछ ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशंस भी जो आते हैं वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। नेक्स्ट, अब इनके स्ट्रक्चर्स जो हैं, जो भी एग्जांपल्स हैं आपके सिलेबस में एग्जैक्टली तीन ड्रग्स हैं, streptomycin है, neomycin है और kanamycin है, लेकिन हम जेंटामाइसिन का भी structure देखेंगे। तो आइए structure भी देख लेते हैं इसका, ताकि एग्जाम में आए तो आप लिख सके। structure रखना बहुत ही आसान हो गया इसको देखना, क्यों? क्योंकि अभी हमने आपको बताया कि यहाँ पर जैसे streptomycin है तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलेगा, एक जो है एक ग्लाइकॉन पार्ट देखने को मिल रहा है जो कि स्ट्रेप्टिडीन है, आपको दिख रहा है स्ट्रेप्टिडीन है ये। अभी अभी हमने इस स्ट्रेप्टिडीन का structure देखा था। ये स्ट्रेप्टिडीन यहाँ पे दो शुगर्स के मॉलिक्यूल के साथ जुड़ा हुआ है, एक तो हमें स्ट्रेप्टिडोज दिखने को मिल रहा है और दूसरा एन मिथाइल एल ग्लूकोसामिन देखने को मिल रहा है। ये दोनों शुगर पार्ट हैं और ये शुगर पार्ट जो है यहाँ पर ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड्स के साथ जुड़े हुए हैं। ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड्स हुए वो बॉन्ड्स होते हैं जो कि O H group of aglycone प्लस शुगर पार्ट के जो OH ग्रुप हैं वहाँ से वाटर के मॉलिक्यूल के निकलने के बाद जो है वो बनता है, उसी को हम क्या कहेंगे, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड कहेंगे। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है, यहाँ पे भी जो है ये दोनों आपस में जुड़ गए ओ ओ ओ ग्रुप के साथ, यानी एस्टेरिक बॉन्ड जो है वो बन रहा है और यहाँ पर भी बन रहा है। तो ये सारे कुछ जो शुगर्स हैं, नॉन शुगर पार्ट्स हैं, वो सब एक दूसरे से ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड्स के साथ जुड़े हुए हैं। ऐसे neomycin बी में भी आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर शुगर पार्ट तीन है, एक दो जो है नियोसामिन के मॉलिक्यूल हैं और एक जो है हमारा डी रेब्यूज है, और ये सब कुछ ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। और यहाँ पे जो एग्लाइकॉन पार्ट देखने को मिलता है वो है टू डीऑक्सी स्ट्रेप्टामीन देखने को मिल रहा है। देख रहे हैं आप, दूसरे पोजीशन पे OH ग्रुप नहीं है, इसीलिए इसे क्या कहेंगे, टू डीऑक्सी स्ट्रेप्टामीन। और ये सब कुछ जो है एक दूसरे के साथ, ये दोनों एक दूसरे में जुड़े हुए, फिर वापस आकर के ये ग्लाइकॉन पार्ट से जुड़ा हुआ है और ये शुगर मॉलिक्यूल भी एक ग्लाइकॉन पार्ट से जो है वो हमारे ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड के बाद बना करके जुड़ रहा है, that is neomycin B. हमारी तीसरी जो ड्रग है आपके सिलेबस में that is kanamycin. Kanamycin तीन तरीके की होती है, kanamycin ए, kanamycin बी और kanamycin सी। और इन सब में अंतर क्या है कि देखिए पहले Structure को तो सेम ही है, पहले हमको यहाँ पे एक ग्लाइकोन पार्ट दिख रहा है, कौन सा, टू डीऑक्सी स्ट्रेप्टामीन ही देखने को मिल रहा है, जो कि एक कॉमन हर जगह पे जनरली ज़्यादातर ड्रग्स में हमको टू डीऑक्सी स्ट्रेप्टामीन ही देखने को मिलता है, एक ग्लाइकोन पार्ट। अब ये एक ग्लाइकोन पार्ट के दो हाइड्रोक्सी ग्रुप जो है वो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बनाते हैं दो प्रकार की हमारी शुगर्स के साथ, जिसमें से एक शुगर्स तो हमारा हर जगह सेम है, तीनों में सेम है, that is D gluco D glucosamine, जो कि क्या नाम है, कम कॉमन है इन तीनों में। और डिफरेंस कहाँ पे है, जो डी ग्लूकोज लगा हुआ है इसी में अमीनो ग्रुप हो सकते हैं किसी में, जैसे कि आर वन और ये are to, यानी कि सिक्स पोजीशन पे, और ये हमारे C S two R one पे, ये इन दोनों जगहों पे ही सब्स्टिट्यूशन होंगे अलग अलग। जैसे C S two R one जो है, आर वन अगर एन एच टू है और are to O H है तो आप बोलोगे kanamycin ए है। अगर जो है दोनों जगह पे एन एच टू है, यानी यहाँ पे भी एन एच टू है, यहाँ पर भी एन एच टू हमें देखने को मिलता है, तो kanamycin बी होगा। अगर इसका जस्ट अपोजिट हो जाए, यानी कि आर वन की जगह ओ एच हो जाए और are to की जगह पे एन एच टू हो जाए, ये डी ग्लूकोज का Structure है, तो यहाँ पे हमको क्या मिलेगा, kanamycin सी मिलेगी। ये तीन जो है आपको एजेंट्स इस प्रकार से मिलेंगे। जेंटामाइसिन जो है वो भी सी सी वन और सी वन ए और सी टू के रूप में हमें प्राप्त होती हैं। और जेंटामाइसिन का जो Structure है वहाँ पे भी हमें क्या देखने को मिलता है, टू डीऑक्सी स्ट्रेप्टामिन देखने को मिल रहा है एज अ एग्लाइकॉन पार्ट। और ये जो है दो प्रकार की शुगर्स के साथ आपस में जुड़ा हुआ है और शुगर्स के साथ जुड़ करके ये जो है हमारे लिए ड्रग्स बना रहा है। आर ग्रुप जो है, एक शुगर तो सब में केम कॉमन है, दूसरी शुगर के आर ग्रुप में हमने क्या करना है, चेंजेस लेके आ रहे हैं। जैसे कि अगर जो है सी वन की बात करें तो C S T N H C H C S three group लगा होगा। जेंटामाइसिन सी वन ए में जो आर ग्रुप होगा वो C S two N S two होगा, और जो है हमारा जेंटामाइसिन सी टू में जो है आर ग्रुप होगा वो N S two C H C S three ये लगे होंगे यहाँ पर। और आपको जो है डिफरेंट डिफरेंट जो है वो तीन प्रकार की जेंटामाइसिन जो है वो प्राप्त होंगी। तो Structure समझने में बहुत ही खास बात ये थी कि सब कुछ जो है एक ग्लाइकॉन पार्ट में है, शुगर्स हैं और वो आपस में ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड्स के साथ जुड़े हुए हैं, ये आपको याद रखना होगा। नेक्स्ट अब बात करते हैं Mechanism of Action की। तो इसकी Mechanism of Action आप एक फिरिस्टिक फॉर्म में भी देख सकते हैं, फिर उसके बाद हम लोग लिखे हुए फॉर्म में भी देखेंगे उसको पॉइंट्स वाइज। देखिए जो नॉर्मल बैक्टीरियल प्रोटीन सिंथेसिस है, जो हमारी aminoglycosides हैं, मैंने स्टार्टिंग में ही बोला कि वो प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर्स होती हैं। तो जब नॉर्मली जो हमारा एम आर एन ए है वहाँ पर जो है क्या नाम है हमारे राइबोसोम्स लगे हुए हैं, हमारे नहीं सॉरी बैक्टीरियल राइबोसोम्स लगे हैं, उसके दो यूनिट्स होती हैं, एक फिफ्टी एस यूनिट होती है, एक थर्टी एस यूनिट होती है। टी आर एन ए आकर के यहाँ पर ट्रांस मतलब कि ट्रांसफर आर एन ए आकर के अपना मैसेंजर आर एन ए को ट्रांसफ़र करता है और उसके बाद फिर प्रोटीन सिंथेसिस स्टार्ट होती है, जैसा कि हम लोगों को प्रोटीन सिंथेसिस के बारे में मालूम है। और आगे में जब कंप्लीट हो जाती है नॉर्मल प्रोटीन सिंथेसिस तो प्रोटीन मिलता है जो कि बैक्टीरिया को, जो कि उसकी ग्रोथ के लिए आवश्यक है, और हमारा राइबोसोम्स जो है वो अलग हो जाते हैं। लेकिन हमारी जो ड्रग है aminoglycosides, ये जो है क्या करते हैं, ये दो तरीके से, या तो फिफ्टी एस राइबोसोम यूनिट में बाइंड कर जाएंगे, या तो ये जो डॉट आपको दिख रहा है that is drug, या फिर जो है थर्टी एस राइबोसोमल यूनिट पे जाकर के ये बाइंड करते हैं, जिससे प्रोटीन सिंथेसिस को ये ब्लॉक करते हैं। और इस प्रोटीन सिंथेसिस को ब्लॉक करने की वजह से इनकम्प्लीट प्रोटीन सिंथेसिस या तो होगी, या फिर जो है मतलब कि थोड़ी देर में ही रुक जाएगी, यानी पूरी तरीके से जो प्रोटीन सिंथेसिस या प्रोटीन की लंबी चेन बननी चाहिए थी, पॉलीपेप्टाइड चेन जो बननी चाहिए थी वो नहीं बनेगी, छोटी मोटी बनेगी, छोटा मोटा फ्रेगमेंट ही बन पाएगा, या फिर नॉनसेंस प्रोटीन बनेगी, यानी इनकॉर्पोरेशन होगा एक इनकरेक्ट अमीनो एसिड का, जिसकी वजह से जो प्रोटीन हमारे बैक्टीरियल सेल को चाहिए थी बैक्टीरिया को अपनी ग्रोथ के लिए, वो ना बन करके कुछ और ही डिफेक्टेड प्रोटीन जो है वो वहाँ पर बन सकती है। सेम चीज़ यहाँ पे भी होगी, जब थर्टी एस राइबोसोमल यूनिट के साथ ये जुड़ेगा, इनकम्प्लीट प्रोटीन बना सकता है या इनकॉर्पोरेशन कर सकता है इनकरेक्ट अमीनो एसिड्स का, जिसकी वजह से नॉनसेंस प्रोटीन जो है वो बनेगी, जो कि हमारे बैक्टीरियल सेल वॉल की डेथ के लिए या सॉरी सॉरी बैक्टीरियल सेल के डेथ के काम में आएंगी और उनकी उनके ग्रोथ को पूरी तरीके से क्या कर सकती हैं, रोक सकती है। तो आप लोग इसको लिख कैसे सकते हैं पॉइंट वाइज कि जो aminoglycosides हैं वो डायरेक्टली एक्ट करती हैं बैक्टीरियल राइबोसोम के ऊपर, जिसकी वजह से उनको उन पे एक तो इन्फिनिटी होती है, एफिनिटी होती है सॉरी, जो बैक्टीरियल राइबोसोम पे जाकर के ये अटैच हो सकती हैं और उसके बाद इनहिबिट करती हैं, इनहिबिशन ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस। ये बाइंड कर सकती हैं थर्टी एस यूनिट पे भी और fifty S unit ribosomal sub unit पे, और फॉर्म करती हैं एक कॉम्प्लेक्स जो कि इनिशिएट करता है, सॉरी कैन नॉट इनिशिएट करता है, जो प्रॉपर अमीनो एसिड पॉलीमराइजेशन है उसको इनिशिएट नहीं होने देता, और इम्प्रॉपर अमीनो एसिड पॉली पॉलीमराइजेशन जो है वो uh, होता है, जिसकी वजह से इनकम्प्लीट प्रोटीन या फिर इनकरेक्ट अमीनो एसिड वाली नॉनसेंस प्रोटीन जो है वो बैक्टीरियल सेल्स के अंदर बनना शुरू हो जाती हैं। aminoglycosides की बाइंडिंग जो राइबोसोम्स पे है वो कई बार जो है मिसरीडिंग म्यूटेशन भी कॉज करती है जेनेटिक कोड में, जिस जो कि स्पेसिफिक अमीनो एसाइल आरएनएस के को रिकॉग्नाइज करने में दिक्कत आती है, जो कि प्रॉपर कोडॉन्स होते हैं एम आर एन ए पे, जिसकी वजह से जेनेटिक जो इंफॉर्मेशन का ट्रांसफ़र होना है वो भी सही तरीके से नहीं होता, और इस वजह से incorporation of improper amino acids होता है पेप्टाइड चेन में, और बैक्टीरिया की क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। तो ये भी एक तरीका है कि हमारे aminoglycosides जो है वो काम कर सकते हैं।
अब बात करते हैं यूजेस की, तो जो streptomycin है कुछ, क्योंकि आपके सिलेबस में तीन ड्रग हैं तो हम तीनों के यूजेस अलग अलग दिख दे रहे हैं। अब streptomycin जो है ये तीनों ही ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स हैं पहली चीज़, और ये इफेक्टिव होती हैं। streptomycin जो है वो हमारी स्ट्रेप्टोकोकाई सॉरी स्टेफिलोकोकाई और स्ट्रेप्टोकोकाई, न्यूमोनोकोकाई, न्यूमोकोकाई और मेनिंजोकोकाई, जो कि डिफरेंट फॉर्म्स हैं बैक्टीरियाज के, उनके साथ जो है या जो डिफरेंट फैमिलीज हैं वहाँ पर ये एक्ट कर सकते हैं। ज़्यादातर ये ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया के ऊपर एक्ट होते हैं ये तीनों ड्रग्स, लेकिन कुछ जो है ग्राम पॉजिटिव पे भी काम कर सकती हैं। इसलिए ये यूजफुल है in the treatment of tuberculosis, जिसको हम लोग टीबी बोलते हैं, plague, gastric infections, urinary tract infections, meningitis. Meningitis क्या होता है? जो स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन की जो सेल्स हैं वहाँ पर या उनकी लाइनिंग्स में अगर इन्फ्लामेशन हो ड्यू टू इन्फेक्शन तो उसे क्या कहते हैं? मेनिंजाइटिस। और फिर एंडोकार्डिटिस, यानी कि आपकी जो हार्ट लाइंस हैं, हार्ट की जो इनर सेल्स है या इनर लाइनिंग है, वहाँ पर अगर इन्फ्लामेशन हो तो उसे हम क्या कहते हैं? एंडोकार्डिटाइटिस। आइटिस वर्ड कहीं भी लगाओ तो समझ जाएगा कि इन्फ्लामेशन की ही बात हो रही है। neomycin की बात करें तो ये इफेक्टिव होते हैं, ये भी ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, स्टेफिलोकोकाई, न्यूमोकोकाई, गोनोकोकाई और मेनिंजोकोकाई ईटीसी में, और ये भी ट्रीटमेंट्स के काम में आते हैं। गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल डिसऑर्डर्स हों, स्किन इन्फेक्शंस हों, इन्फेक्टेड वुंड्स हों, कंजक्टिवाइटिस हो जो कि आई वगैरह के इन्फेक्शंस हो सकते हैं, और स्किन डिसऑर्डर में तो हम सभी लोगों ने कभी ना कभी neomycin को जो है वो यूज़ किया होगा। नेक्स्ट जो है हमारे kanamycin है जो कि यूजफुल है in the treatment of sepsis, meningitis, meningitis हमारे ऑस्टियोमाइलाइटिस यानी कि ब्रेन सेल्स के अंदर इन्फेक्शंस हो और वहाँ, अरे सॉरी ब्रेन सेल्स बोल रहा हूँ, बोन बोन्स में जो इन्फेक्शंस हो जिसकी वजह से वहाँ इन्फ्लामेशन हो, पेरिनोटिसिस हमारा जो है न्यूमोनो निमोनिया, और ये आपका पेरिनोटाइटिस का मतलब होता है, न सॉरी नाइटिस का मतलब होता है कि ये आपके एब्डोमिनल सेल्स की जो इन्फ्लामेशन हैं वहाँ पर इन्फ्लामेशन, सॉरी एब्डोमिनल सेल्स की लाइनिंग में इन्फ्लामेशन हो तो उसे हम कहेंगे पेरिनोनाइटिस। और जो है हमारा न्यूमोनिया, इन्फेक्टेड वुंड्स, इन सब के ट्रीटमेंट में kanamycin जो है वो यूज़ करते हैं। ये जो आज आपने नोट्स देखा है इसका जो रेफरेंस है कुछ कई डिफरेंट बुक से लिया गया है, जैसे कि Wilson and Grevesol's, Foy's principle of medicinal chemistry, V Alagarsamy की जो Medicinal Chemistry की टेक्स्ट बुक है वॉल्यूम टू से, कुछ इंटरनेट विकीपीडिया और पबमेड जो पबकेम एनसीबीआई है जहाँ से मैंने स्ट्रक्चर्स को जो है वो वेरीफाई किया है। तो ये था आज का टॉपिक। अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर कीजिए, चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुझे थोड़ा सा नाम बोलने में कई बार गलती हो जाती है, इसलिए मुझे माफ़ कीजिएगा इस चीज़ के लिए कि नाम की स्पेलिंग प्रोनाउंसिएशन कभी-कभी थोड़ा बहुत गड़बड़ हो जाता है। तो ये चीज़ आप लोग प्रैक्टिस करके अपना ठीक कीजिएगा, मैं अभी तक नहीं ठीक कर पाया हूँ, कोशिश कर रहा हूँ। अगर video पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, फ्रेंड्स में अपने शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और इसका जो PDF link है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। video को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।